जयपुर की JECRC university में छठा दीक्षांत समारोह आयोजित किया गया, जिसमें 2000 बैच के छात्रों को डिग्री दी गई। समारोह में सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश अजय रस्तोगी ने मुख्य अतिथि के रूप में शिरकत की। इसके अलावा प्रसिद्ध भारतीय लेखक और वक्ता अश्विनी सांघी भी मौजूद रहे और समारोह की शुरुआत वाइस चांसलर विक्टर गंभीर और चीफ गेस्ट अजय रस्तोगी ने दीप प्रज्वलित करके की। डिग्री समारोह में 1200 बच्चों को डिग्री दी गई, तो वहीं दूसरी ओर 24 छात्रों को गोल्ड, 19 को सिल्वर और 14 को ब्रॉन्ज मेडल दिए गए। समारोह में 14 शोध की उपाधि यानी कि पीएचडी और 2 ऑनरेरी शोध उपाधि जो है मुख्य अतिथि सुप्रीम कोर्ट न्यायाधीश अजय रस्तोगी और guest of honour Ashwani Sanghi को परंपरागत और भव्य समारोह में दी गई।
Of Ashwin Sanghi, best-selling author and commentator. Ashwin Sanghi is one of India's highest-selling English fiction authors who is created, credited with presenting Indian history, mythology, philosophy, science and culture to India's younger generation in a refreshing new way. Of Ashwin Sanghi, best-selling author and commentator.
तो वहीं इस बीच जानकारी आप तक ये भी पहुंचा दें कि आ, आकर्षक दीक्षांत परेड रही, जिसमें छात्र रॉब पहनकर और दीक्षांत कैंप लगाकर चहक रहे थे। ऐसे माहौल में अपने पुत्र पुत्री को मार्च करते देख जो अभिभावक हैं वो काफी खुश नजर आए। इसी दीक्षांत के दौरान सुप्रीम कोर्ट जज अजय रस्तोगी ने बच्चों का अभिवादन करते हुए उन्हें बताया कि सिर्फ खुद को ही नहीं बल्कि दूसरों की खुशी के लिए भी काम करें। उन्होंने ग्रेजुएट्स को जनरेशन ऑफ एंटरप्रेन्योर कह के हौसला अफजाई की। तो वहीं अश्विनी सांघी ने छात्रों की इस शानदार उपलब्धि पर उन्हें शुभकामनाएं दी और एक लेखक के रूप में उन्होंने बताया कि कैसे उन्होंने अपनी कहानियों के माध्यम से लोगों के भावों और अनुभवों को दुनिया के सामने पेश किया। उन्होंने JECRC के द्वारा छात्रों को मिलने वाले कुशल नेतृत्व और इससे छात्रों के जीवन में पड़ने वाले सकारात्मक प्रभाव की भी तारीफ की। यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर विक्टर गंभीर ने सभा को संबोधित करते हुए JECRC का अब तक का सफर बताया और ग्रेजुएट्स स्टूडेंट्स को उन्होंने उज्जवल भविष्य की बधाई दी। चेयरपर्सन ओपी अग्रवाल ने बताया कि कॉन्वोकेशन सेरेमनी किसी भी शिक्षा संस्थान के लिए एक गर्व और उल्लास का अवसर होता है और उन्होंने डिग्री पाने वाले बच्चों को बताया कि वह अपने शिक्षा का उपयोग समाज और देश की बेहतरी में करके अपने साथ देश का भी विकास करें।
गोविंद की नगरी जयपुर पर शुरामय हो गई है। आपको बता दें कि शहर की सड़कों और गोविंद देव जी मंदिर प्रांगण में जय जय परशुराम और जन जन के परशुराम का जय घोष सुनाई दिया। मौका था विप्र फाउंडेशन के परशुराम कुंड आमंत्रण यात्रा के अमृत भारत रथ के जयपुर आगमन का। इस अवसर पर गोविंद देव जी मंदिर प्रांगण में भगवान परशुराम जी की महाआरती के बाद धर्मसभा का आयोजन किया गया, जिसमें हजारों की संख्या में लोग मौजूद रहे और परशुराम भगवान के जयकारे लगाते हुए नजर आए। इससे पहले जलेब चौक से गोविंद देव जी मंदिर तक विशाल शोभा यात्रा निकाली गई। तीन किलोमीटर से भी अधिक लंबी शोभा यात्रा में हाथी, घोड़े, ऊंट, बैंड बाजों के साथ बजरंग व्यायामशाला के युवा करतब दिखाते हुए नजर आए। उनके पीछे बाइक रैली और महिलाओं का जत्था, रथ और सबसे अंत में सैकड़ों की संख्या में धर्म ध्वजा थामे पुरुषों, युवाओं का रेला था। जलेबी चौक से बड़ी चौपड़, हवा महल, चांदी की टकसाल, काले हनुमान जी मंदिर, गुरुद्वारा होते हुए गोविंद देव जी मंदिर तक ये यात्रा निकाली गई। शोभा यात्रा का जगह जगह पर पुष्प वर्षा और आरती उतारकर स्वागत किया गया। गोविंद देव जी मंदिर में महंत अंजन कुमार गोस्वामी के सानिध्य में दीपों के थाल सजाकर भगवान परशुराम जी की महाआरती की गई और महाआरती में सांसद दिया कुमारी समेत हजारों की संख्या में स्वजन शामिल हुए। जबकि शोभा यात्रा में जलदाय मंत्री डॉक्टर महेश जोशी, सांसद रामचरण बोहरा, महिला आयोग के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष ममता शर्मा, पूर्व मंत्री अरुण चतुर्वेदी और मोती डूंगरी महंत कैलाश शर्मा, समाज कल्याण बोर्ड अध्यक्ष अर्चना शर्मा, विप्र कल्याण बोर्ड अध्यक्ष महेश शर्मा और उपाध्यक्ष मंजू शर्मा, पूर्व विधायक शंकर लाल शर्मा, वरिष्ठ पत्रकार एवं महानगर टाइम्स के संस्थापक गोपाल शर्मा, पूर्व महापौर विष्णु लाटा, सुमन शर्मा, पुष्पेंद्र भारद्वाज, राजस्थान ब्राह्मण महासभा के एस डी शर्मा और हरियाणा गौड़ के राष्ट्रीय अध्यक्ष बिरदी चंद्र शर्मा, सीताराम अग्रवाल, अभिमन्यु राजवी, अखिल शुक्ला, जितेंद्र श्रीमाली, काले हनुमान जी के गोपाल दास जी महाराज, सुदर्शन आचार्य, बालकिशन दास महाराज, विजय बासोतिया, पूर्व उप महापौर मनीष पारिक, विफा के पूर्व राष्ट्रीय महावीर प्रसाद शर्मा आदि मौजूद थे। इसके अलावा विप्र फाउंडेशन के प्रदेश अध्यक्ष राजेश कर्नल एडवोकेट, राष्ट्रीय सचिव विनोद अमन, परमेश्वर शर्मा, पवन शर्मा, नटराज भारती शर्मा, शिवमोहन शर्मा, मनोज पांडे, अंशुमान शास्त्री, विजय शर्मा भी मौजूद रहे।